इंदौर के समरोल थाना श्वेत्र में बनी एक पटाखा फैक्टरी में देर रात अचानक आग लग गई जिसके बाद ग्रामेडू की मदद से आग पर काबू पाया गया देखिए ये खास रिपोर्ट फैक्टरी में रखे लाखो रुपए के पटाखे च्वल कर राख हो गए आग इतनी भीशण थी कि एक किलोमेटर दूर से ही आखी लपटे दिखाई दे रही थी फायर फाइटर ने मौके पर पहुंचते ही आग पर काबू पाने का प्रयास शुरू किया आग जोनी के दौरान फैक्टरी में रखे पटाखों में बार बार विस्फोट होता रहा हालाकि आग के दौरान किसी भी तरह की चुनहानी नहीं हुई प्यूर रिपोर्ट, MP News अन्दार